हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु माधवीस किचन, आज हम अपने घर पर बना लेते हैं, बहुती आसानी तरीके से, बैकरी स्टाइल वेनिला केक इसे बनाना बहुती आसान है, दोस्तो आपको तो पता है, मेरे हरे और एक रेशिपी बहुती आसान होती है, मेरे एक ही नियम है, बनाने में आसान और खाने में ला जवाब। दोस्तों आभी तक तो मैंने इसी तरह के आपको डेशी पिस बताते आ रहे हूं और आगे भी ऐसे ही होंगे। कितना आसान है। दोस्तों पहले हम ग्यास के उपर एक कड़ाई ले लेते हैं और कड़ाई में हम डालेंगे रेती। अगर आपके पास रेती ना हो तो आप नमक ले सकते हो। नमक भी लेके अच्छे से ऐसे एकवल स्प्रेट करके एक स्टैन रखके इसे ढखके हम प्री तो आप घर का कोई भी कटोरिया ग्लास से नाप सकते हो। और इसमें हम ले लेते हैं आधा कप बिना फ्लेवर की रिफाइंड ओइल आप कोई भी रिफाइंड ओइल बिना फ्लेवर के ले सकते हो। अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे मिक्स ओने के ब नाप रही हूं मीजर कर रही हूं देखिया आप मैंने धोड़ा सा दूध कम लीया हूं अगर कम पड़े तो हम हम दुबारा दूद हम डाल सकते हैं इसलिए थोड़ा आप भी कमी ले लिजिए हमने सारा दूद इसमें डालके अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से मिक्स कर लीजिए च fulfillment अभी हम ड्रा अँड्रीडेंज डालेंगे मैने यहाँ पर मैदा ले रही हूं जो कप मैंने सब्य मिजर कर रहे हूं वही कप से मैंने दो कप मेजर करके रखी हूं मैदा यह दो कप मैदा हम इसमें डाल लेते हैं डाल के हम अभी अच्छे से फिर से मिला लेते हैं इसमें लम्स ना हो आप बस इसका खास द्यान रखिए दोस्तों आप देखते ही देखते कुछी मिन्टों में अपने केक की बैटर तेयार हो जाएगी आप बस एक की डायरेक्शन में इसे मिक्स करते जाएए आप देख लिजिए एकदम स्मूध बैटर अपना तेयार हो गई है एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में है आपकी बैटर ऐसे होने चाहिए अगर आपकी बैटर थोड़ा गाड़ा हो तो आप एक दो चमच दूद और भी डाल सकते हो अभी हम इसमें एड़ करेंगे फ्लेवर के लिए आदा चोटी चमच वेनिला एसेंस अगर आपके पास वेनिला एसेंस ना हो तो आप इलाची पाउडर भी ले सकते हो और इसमें डालेंगे एक चुटकी बर की बेकिंग सोडा एक टी स्पून जितने बेकिंग पाउडर अभी हम इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बस हो गए अपना केक की बैटर तैयार और केक को बेक करने के लिए केक टिन या फिर एसा घर का कोई भी बरतन आप ले लिजिए इसे साइड से बीच में ओयल से अच्छे से घ्रीज कर लिजिए और इसके बाद हमें एक दो टी स्पून मैदा लेके अच्छे से डस्ट करना है जैसे मैंने वीडियो में बता रही हूँ अब बस वैसे कर लिजिए आप हाथ बिल्कुल भी बरतन के अंदर मत डालिए और साइड से भी बीच में भी अच्छे से मैदे को डस्ट करके जो एक्स्ट्रा मैदा है उसे आप हटा लिजिए एसे करने से आपकी केक बिल्कुल भी जलेगी नहीं अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप बटर पेपर भी मैदे के जगा यूज़ कर सकते हो अभी हम सारे केक बैटर को इस बॉल में डाल लेते हैं हम सारे बैटर डालने के बाद दो तीन बार इस बरतन को अच्छे से टाप कर लेते हैं अगर बैटर में कुछ एर बबल्स हो तो वो रिमूब हो जाएगा अभी हम इस बर्तन को जो हमने प्रिहिट होने के लिए रेती से रखे है वो ही कड़ाय में अभी हम इसे रख लेते हैं और अच्छे से रखने के बाद हम इसे डख के 30 से 35 मिनिट तक लोटू मीडियम फ्लेम में इसे हम कुक कर लेते हैं जब तक केक बन जाएगा तब तक हमने केक का फ्रोस्टिंग तैया हमें यहाँ पर लेना है एक कप विप्ड क्रीम फ्रोस्टिंग के लिए क्रीम हमेशा छिल होना चाहिए और ये क्रीम बहुत सारे बेकरिस में आसानी से मिल जाती है अब हम इसे अच्छे से बीट कर लेते हैं, मैंने यहाँ पर एलक्रिक बीटर यूज़ की हूँ, अगर आपके पास एलक्रिक बीटर ना हो, तो आप हैंड बीटर से कर सकते हो, लेकिन उससे थोड़ा ज्यादा टाइम लगती है, और बीच बीच में आप साइड की जो क्रीम ह उसे अंदर करते हुए, फिर से बीट कर लेजिए, अब देख सकते हो, आठ से दस मिनिट हुई है, एकदम स्टिफ पिक आ गई है, मैंने आपको स्पैचुला से बता रही हूँ, अब देख सकते हो, बिलकुल भी गीरी नहीं रही है, इसकी मतलब अपना क्रीम एकदम तयार है, अब हम इसमें शुगर पॉडर एड़ करते हैं, लेकिन आप ध्यान रगिए कि शुगर पॉडर बिलकुल फाइन पीसना है, या फिर आप जान के ले लीजिए, इसमें पहले से शुगर होती है, इसलिए हमने यहाँ पर सिर्फ डेढ चमाश शुगर पॉडर ली है, और शुगर और वेनिला एशन सच्चे से पूरे क्रीम में मिक्स हो जाए, बस अपना क्रीम तैयार है, फ्रोस्टिंग के लिए, अब हम इसे थोड़े देर के लिए फ्रिज में रख लेते हैं, पेतिस मिनेट हो चुकी है, अब हम एक बार चेक कर लेते हैं, अपना केक बन गए कि नहीं, आप चाकू या टूथपिक से चक कर सकते हो, मैंने तो यहाँ पर टूथपिक से चक कर रही हूं, आप देख लिजे, टूथपिक बिल्कुल क्लीन है, इसकी मतलब अपना केक बन के तैयार है, अगर आपकी केक नहीं बनी है, तो आप पास मेंट इसे और भी पका कर लिजे, और अपना केक तो बन गई है, इसे हम बाहर निकल के ठंडे होने देते हैं, अभी यह केक बिल्कुल ठंडा हो चुकी है, इसे आप एक चाकूले के साइर्स लूज करके, फिर आप इसे पलट दीजे, पलट के एक दो बार बार बाल को टैप कर लिजे, तो बहुत आसानी से अपने केक बाहर आ जाएगी, आप देख सकते हो कितने आसानी से अपना केक बाहर आ गई है, अभी हम इसके जो उपर की पोर्शन है, उसे कट कर लेते हैं, क्योंकि हमें केक फ्रोस्टिंग करना है, तो सभी साइड से एक वल होना अच्छा दिखता है, अभी आज तो हमें सिर्फ दो लेयर की केक बनाना है, इसलिए मैंने यहाँ पर सिर्फ दो लेयर में कट कर रही हूं, अपना दो लेयर बनके तयार है, अभी हम शुगर सिरफ तयार कर लेते हैं, उसके लिए और चम्मच शुगर की पाउडर, तीन चम्मच पानी डालके, एक बार आप मिला लेजिए, बस हो गए अपना शुगर सिरफ तयार, अभी आप ऐसे यह केक प्लेट या फिर घर का कोईगी प्लेट को थोड़ा सा क्रीम लगा के, और केक के फस्ट लेट को उसके उपर रख लीजिए, और उसके बाद शुगर सिरफ से अच्छे से केक को मॉइचर कर ल लेते हैं, इससे अपना केक के उपर क्रीम इक्वली स्प्रेड हो जाती है, अभी आप स्पैचला से इससे इक्वल कर लीजिए, अगर आपके पास इस तरह की स्पैचला नहीं हो, तो आपके पास जो छोटी स्पैचला होते हैं, उससे भी आप इससे इक्वल कर सकते हो, इक्वल स्प्रेड कर लेते हैं और हम साइड्स को भी जैसे मैंने वीडियो में बता रहे हूँ आप इस तरह से क्रीम लगा के साइड्स से भी इक्वल कर लिजिए और आप से जितना हो सके उतना आप एकदम ख्लीन शेप देने की कोशिश कीजिए प्यूंकि जितना ख्लीन श बना लेते हैं, बहुत ही आसानी से बनने वाले, अगर आपके पास चॉकलेट सिरफ नहीं हो, तो आप एक डेरे मिल्क को डबल बॉयलर में मेल्ट करके भी इस तरह कर डिजेन बना सकते हो, और आप देख लिजे कितने सुन्दर दिख रहे हैं अपने केक उपर से भी और साइ बीच में और यो बिस्केट्स रखेंगे, अगर आपको और यो बिस्केट्स नहीं चाहिए, तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन वाइट कलर फ्लार से और बीच में चोकलेट कलर की बिस्केट्स अच्छे दिखेगी, इसलिए मैंने यहाँ पर बिस्केट्स रखी इसके उपर जो फ्लार्स के उपर हम स्प्रिंकल कर लेते हैं, इससे देखने में केक बहुती बढ़िया दिखती है, और इसके लुक देखिए आप एकदम बेकरी के दरा, अगर आप चाहे तो अगर आप बर्डे के लिए बना रहे हो, तो आप एसे एक हैपी बर्डे की फिरब बची है, उसी से आप यहाँ पर नाम भी लिख सकते हैं, या फिर आप एनुवर्सर के लिए बना रहे हो, तो आप वह भी नाम लिख सकते हैं, अभी तो न्यू येर आ रहे हैं, तो सभी लोग न्यू येर में केक बना लेते हैं, इसलिए हम यहाँ पर हैपी न्यू में और आप कॉमेंट में बता दीज़िये कि आपकी केक कैसी बने है और दूस्तों आपको मेरे वीडिओ पसंद आई तो लाइक कीजिए शेर कीजिए मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लिजिए मेरे हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले ओके फ्रेंस और एक टेस्टी इजी रेसिपी के साथ फिर से मिलते हैं थांक्यू धन्यवाद